गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं doctor Manish DUDI, team chemistry CLC। आज अपन बात करेंगे Chemical Bonding and Metallurgy में जो जो क्वेश्चन JEE Main में आए हुए हैं उनके लिए बात करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन अपन बात करेंगे जो Metallurgy से है, किससे है? Metallurgy से है। देखिए list first and list second को मिलान करना है। इधर इनके प्यूरिफिकेशन के अपन क्या दे रखे हैं, मेथड दे रखे हैं, उनके लिए बात करते हैं। मरकरी, मरकरी के लिए बात करें, देखिए आपको मैं ऐसे क्वेश्चनों के लिए पहले भी आपको बता चुका हूं कि जब भी आपके सामने क्या आए, ऐसे क्वेश्चन आए तो पर्टिकुलर अगर जिस जिस ऑप्शन पर आपको कॉन्फिडेंस है उसको उठाएं। जैसे मेरे को पता है क्या निकल, निकल का प्यूरिफिकेशन किससे करते हैं अपन, वेपर फेज रिफाइनेशन से करते हैं, ठीक है। और कॉपर का जो करते हैं वो किससे करते हैं अपन, इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग से करते हैं। तो अपन इसमें देखें तो डी का फर्स्ट किस में है, डी का फर्स्ट एक में ही है, तो अपना आंसर आ जाएगा बेटा जी कौन सा, फोर्थ आंसर आ जाएगा, कौन सा, फोर्थ अपने पास आंसर आ जाएगा, ठीक है, फोर्थ आंसर आ जाएगा अपना। तो मिलान कर लें, मरकरी के लिए कौन सा, ए का सेकंड, मरकरी के लिए डिस्टिलेशन रिफाइनिंग यूज करेंगे, ठीक है। कॉपर के लिए क्या करते हैं, विद्युत अपघटनीय शोधन करते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं। सिलिकॉन के लिए क्या करेंगे, जोन रिफाइनिंग मेथड, बहुत बहुत शुद्ध अवस्था में जो मेटल्स चाहिए होती हैं उनके लिए क्या यूज किया जाता है, जोन रिफाइनिंग मेथड यूज किया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं, in the following molecule the hybridization of carbon A B C and respectively. क्या हाइब्रिडेशन पूछा है किसके लिए, ए बी एंड सी के लिए। देखिए बेटा यहां मैं बात करूं, यहां इस कार्बन ने चार सिग्मा बॉन्ड बना रखे हैं, तीन तो हाइड्रोजन के साथ और एक ये, तो इसमें कौन सा हो जाएगा, sp3 hybridisation हो जाएगा, कौन सा, sp3। इस कार्बन के लिए, बी कार्बन के लिए बात करूं, एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, इसमें कौन सा हो जाएगा, sp2 हो जाएगा, कौन सा, sp2। इस कार्बन के लिए बात करूं तो यहाँ कौन सा आ जाएगा, sp2 ही आ जाएगा, कौन सा, sp2 आ जाएगा। तो अपने देखा इसमें sp3, sp2 and sp2, तो आंसर कौन सा आ जाएगा अपना, फर्स्ट आंसर आ जाएगा, कौन सा, फर्स्ट अपने पास आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करें, थर्ड में बात करते हैं, the chemical is added to reduce the melting point of the reaction mixture during the extraction of aluminium. Aluminium के निष्कर्षण के दौरान अभिक्रिया मिश्रण के गलनांक को कम करने के लिए रसायन मिलाया जाता है। जो रसायन मिलाया जाता है वो कौन सा होता है बेटा, क्रायोलाइट होता है। क्या होता है, क्रायोलाइट को मिक्स करते हैं अपन इसके अंदर, ताकि इसके जो अशुद्ध है उनके गलनांक क्या हो जाए, कम हो जाए। क्रायोलाइट का यूज किया जाता है, याद रखने वाली बात है। Metallurgy में ज़्यादातर आपको चीज़ें याद रखनी पड़ती हैं बेटा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, Amongst the following the linear species, linear species ये बेटा जी एजाइड आयन है, कौन सा है? Azide ion. Azide ion की स्ट्रक्चर की अगर अपन बात करें, nitrogen, nitrogen coordinate and nitrogen, इसके ऊपर माइनस चार्ज है। इसके लिए हाइब्रिडेशन सेंट्रल एटम के लिए बात करें तो इसके ऊपर कोई लोन पेयर नहीं है, लोन पेयर किधर जा चुका है? इधर एक सिग्मा, दो सिग्मा, एसपी हाइब्रिडेशन आ गया, एसपी संकरण आ गया, तो शेप कैसी आ जाएगी इसकी? लीनियर शेप आ जाएगी। कैसी? लीनियर शेप आ जाएगी। इन सब की कैसी आएगी बेटा? वी शेप शेप आएगी। कैसी? वी शेप। तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट। इसकी बात करें दो लोन पेयर दो सिग्मा, इसकी बात करें sp2 hybridisation आएगा, एक लोन पेयर आ जाएगा। NO2 के लिए बात करें इसमें वी शेप मिलेगी, sp2 hybridisation है, अनपेड इलेक्ट्रॉन है एक, इसका बॉन्ड एंगल स्पेशल याद रखना, इसका बॉन्ड एंगल 134 डिग्री होता है। कितना? 134 डिग्री इसका बॉन्ड एंगल होता है। नेक्स्ट बात करें पांच नंबर क्वेश्चन, करा लिस्ट फर्स्ट एंड सेकंड को मिलान कीजिए। अब फिर मैचिंग का क्वेश्चन आया है, आजकल ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आने लगे हैं, तो इसके लिए बेटा मैं आपको फिर बोलता हूँ कि एक कोई पर्टिकुलर अपने को याद है तो उसको ढंग से देखें। अब मेरे को पता है बॉक्साइट किसके लिए यूज किया जाता है, बॉक्साइट A L two O three को बोला जाता है। किसको? A L two O three को। तो हेमेटाइट भी अपने को पता है किसको कहा जाता है, F E two O three को कहा जाता है। तो अपन मिलान कर लेते हैं, ए का सेकंड, ए का सेकंड बेटा दो में है, फिर बी का फर्स्ट, बी का फर्स्ट, ए का सेकंड, बी का फर्स्ट यहाँ है, यहाँ बी का थर्ड, तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा? फोर्थ। ऑप्शन अगर ऐसे ही बने होते हैं कि कोई अगर आपको दो पहचान में आ जाए तो इजी वे से 99% तक ऐसे ही क्वेश्चन मिलते हैं जिसमें दो ऑप्शन अगर आपके पहचान में आ गए तो आप इजी वे से कर सकते हो। तो इसमें आंसर आ जाएगा अपना फोर्थ, ए का सेकंड आ गया, बी का फर्स्ट, सी का फोर्थ एंड डी का थर्ड आ जाएगा। नेक्स्ट बात करें छह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। A central atom in a molecule has two lone pair of electron and form three single bond, the shape of this molecule is. उस मॉलिक्यूल की शेप कैसी होगी? क्या है? दो एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म है और तीन एकल बंध है, दो लोन पेयर हैं, तीन सिग्मा है, दो लोन पेयर हैं, तीन सिग्मा है, टोटल कितने हुए? पांच। पांच का मतलब क्या हुआ? एस पी थ्री डी हुआ। क्या? S P three D. S P three D में दो सिग्मा तीन लोन, दो लोन पेयर तीन सिग्मा आएंगे तो टी शेप, कैसी? टी शेप स्ट्रक्चर बनेगी। यहाँ रहेगा, यहाँ रहेगा, यहाँ रहेगा और यहाँ पर क्या आएंगे बेटा? लोन पेयर आएंगे। क्या आएंगे? लोन पेयर। तो स्ट्रक्चर अपनी कैसी आ जाएगी? टी शेप। तो अपना आंसर कौन सा आ जाएगा? टी शेप आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं सात नंबर क्वेश्चन देखते हैं, process that involve the removal of sulphur from the ore. बेटा जी लॉस, जो भर्जन के अंदर वायु की प्रेजेंस में गर्म करते हैं तो सल्फर एस्क होते हैं वो ऑक्साइड एस्क में चेंज हो जाते हैं। तो अपन कहेंगे रोस्टिंग या भर्जन का यूज किया जाता है सल्फर के जो और होते हैं उनमें सल्फर को रिमूव करने के लिए, उनको ऑक्साइड में चेंज करने के लिए। तो अपना आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट बात करें, मैं आपको पहले बोल चुका हूँ Metallurgy में ज़्यादातर आपको याद करने वाली ही चीज़ें होती हैं। Which of the following reduction reaction can not be carried out the with coke. Coke किसका रिडक्शन नहीं कर सकता? बेटा जी coke normally first group second group के लिए को रिड्यूस करने के लिए कोक का यूज नहीं किया था। First group second group and aluminium, क्योंकि ये मेटल्स कैसे होती हैं, हाईली खुद का अच्छी अपचायक होती है, अच्छी रिड्यूसिंग नेचर रखती हैं, इसलिए कोक के द्वारा ये रिड्यूसिंग रिड्यूस नहीं होती। तो अपना आंसर आ जाएगा एल्युमिनियम का रिडक्शन अपन किससे नहीं कर सकते, कोक के द्वारा नहीं कर सकते। फर्स्ट ग्रुप हो गया, या अपन बोलें कि फर्स्ट ग्रुप सेकंड ग्रुप या एल्युमिनियम के लिए बात करें, इन तीनों को अपन किसके द्वारा, कार्बन के द्वारा किससे अपचयित नहीं कर सकते। तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट बात करें, the major component of greens German silver. German silver में याद रखने वाली बात है, जर्मन सिल्वर का मुख्य घटक कौन से होते हैं? Copper zinc and nickel, copper zinc and nickel. Next बात करते हैं, the method use for the purification of indium. Indium को किसके द्वारा प्यूरिफाई किया जा सकता है? बेटा जी जो हाईली हाईली प्योर मेटल की जो नेसेसरी होती हैं, हाईली प्योर मेटल जो ज़रूरी होती हैं, उनका प्यूरिफिकेशन किससे किया जाता है? जोन रिफाइनिंग मेथड से। किससे? जोन रिफाइनिंग मेथड से इनका प्यूरिफिकेशन किया जाता है। जो अभी अपन बता के गए तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड आंसर आ जाएगा, कौन सा? थर्ड आंसर अपना आ जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं अपन, according to molecular orbital theory the species among the following that does not exist is. आणविक कक्षीय सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी जो प्रजाति अस्तित्व में नहीं है? बेटा जी जिनका बॉन्ड ऑर्डर, जिनका बॉन्ड ऑर्डर अपने को जीरो मिलता है, जिनका बॉन्ड ऑर्डर जीरो मिलता है वो एग्जिस्ट नहीं करती, वो अस्तित्व में नहीं होती। बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट करेंगे, इसका कितना आएगा बेटा? पॉइंट फाइव। इसका कैलकुलेट करेंगे कितना आएगा? पॉइंट फाइव। इसका कैलकुलेट करेंगे कितना आएगा? वन। ठीक है, बी ई टू का कैलकुलेट करेंगे कितना आएगा? जीरो आएगा। कितना आएगा? जीरो। तो कौन सी स्पीसीज है जो एग्जिस्ट नहीं करेगी? तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ। फोर्थ क्या एग्जिस्ट नहीं करती है।
Among the following the number of halide which is are inert at hydrolysis. बेटा जी जो हैलाइड इनर्ट कौन से कौन से होते हैं उनके लिए याद रखना, C C L four room temperature पर इनर्ट होता है, एन एफ थ्री भी इनर्ट होता है, एस एफ सिक्स भी क्या होता है, इनर्ट होता है। किस पर? रूम टेम्परेचर पर। किस पर? रूम टेम्परेचर पर। किस पर? रूम टेम्परेचर पर ये हाइड्रोलाइसिस रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ ओनली। तो कितने पूछे नंबर पूछे इसने, तो एक आ जाएगा। एक नंबर आंसर नहीं है, इसने कितने जल के अणु पूछे हैं, ये इंटीजर में आया था, कितने जल के अणु जो हैं जल के पर, जल अपघटन के प्रति निष्क्रिय हैं। तो अपना आंसर आ जाएगा एक, क्योंकि एस एफ सिक्स ही जल के प्रति क्या होता है, निष्क्रिय होता है। इससे क्या बन जाता है, S three P O four का फॉर्मेशन होता है। इससे किसका फॉर्मेशन होता है, इससे H four S I O four का फॉर्मेशन होता है। इससे किसका फॉर्मेशन होता है, इससे S three B O three का फॉर्मेशन होता है। वैसे ये पार्शियली हाइड्रोलाइसिस, पार्शियली है, पार्शियल हाइड्रोलाइसिस रिप्रेजेंट करता है कौन, B F three. Complete hydrolysis represent नहीं करता, परंतु हाइड्रोलाइसिस के लिए निष्क्रिय नहीं है ये, ठीक है। अपना आंसर आ जाएगा वन, कौन, एस एफ सिक्स। नेक्स्ट बात करें, which of the following pair are iso structure, किस पेयर की स्ट्रक्चर सेम है। तो अपन बात करें T I C L four and S I C L four के लिए बात करें, इन दोनों की स्ट्रक्चर अपने को सेम मिलेगी, कौन सी, एस पी थ्री हाइब्रिडेशन देकर इनमें क्या बता देंगे, चतुष्फलकीय या टेट्राहेड्रल। टेट्राहेड्रल। इसमें भी बात करें, इनमें भी सेम है, एस पी थ्री अपन कहेंगे टेट्राहेड्रल शेप है, टेट्राहेड्रल शेप आ गई, जबकि इसमें पिरामिडल और इसमें क्या आएगी, प्लेनर ट्राइगोनल। यहाँ बात करें टी शेप और यहाँ बात करें प्लेनर ट्राइगोनल, प्लेनर ट्राइगोनल आ जाएगी। तो शेप किसकी मिल रही है अपने को, ए एंड बी की अपने को सेम शेप मिल रही है। तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट, कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट बात करते हैं फोर्टीन नंबर की बात करें, which of the following ore are concentrated by cyanide of first group elements. किसका you upon cyanide process के द्वारा क्या कर सकते हैं, सांद्रण कर सकते हैं, मतलब कंसंट्रेट उसको कर सकते हैं। तो अपन बात करें इसमें सेफेलेराइट जो होता है, एस्क होता है, उसको अपन इसके द्वारा कंसंट्रेट करते हैं तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, 15 number question, match list first and with list second. इसमें मेटल दे रखे हैं और उनके और दे रखे हैं, अयस्क दे रखे हैं। तो एक तो अभी अपन पढ़ के आए थे, कॉपर के लिए कौन सा होता है? कॉपर के लिए बेटा मैलेकाइट होता है। कौन होता है? मैलेकाइट, ठीक है। एल्युमिनियम के लिए क्या होता है? कोलाइट, कोलेनाइट होता है, ये हो जाएगा। आयरन के लिए बात करें, किसके लिए? बी के लिए बात करें, सीडेराइट। कौन सा? सीडेराइट होता है। तो अपन मिलान कर लेते हैं, फर्स्ट का थर्ड आ जाएगा, फर्स्ट का थर्ड एक में ही है बेटा, एक से ही पता लग गया अपने को। फर्स्ट का थर्ड किसमें? एक में ही है। बी का क्या हो जाएगा? फर्स्ट, एंड सी का क्या हो जाएगा? फोर्थ, एंड डी का क्या हो जाएगा? सेकंड, डी का क्या हो जाएगा? सेकंड, कैलोमाइन हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, the correct set form from the following in which both pair are incorrect order of melting point. Melting point का इनकरेक्ट ऑर्डर बताना है। देखिए बेटा, अगर मेटल एक ही हो और नॉन मेटल अलग अलग हो तो फ्लोराइड के मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होंगे किससे? क्लोराइड से। तो लिथियम के ज़्यादा होंगे किससे? लिथियम फ्लोराइड के लिथियम क्लोराइड से। सेकंड बात करते हैं अपन, दूसरे और दे रखे हैं NaCl and MgO दे रखा है। ये एक ग्रुप में बात कर रहा है, किसमें? इस बार एक पीरियड में बात कर रहा है। एक पीरियड में लेटिस एनर्जी से दिए जाते हैं, अपन लेटिस एनर्जी देंगे तो MgO की लेटिस एनर्जी ज़्यादा होती किससे? NaCl से, ठीक है। तो ज़्यादा LiF का ज़्यादा है किससे? LiCl से। तो अपना आंसर आ जाएगा सेकंड, MgO का ज़्यादा है NaCl से, MgO का ज़्यादा है NaCl से, तो अपना आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट बात करते हैं, कह रहा है I three ion में क्रम से सही आकृति तथा आई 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 बंद कौन बताएं। बेटा देखिए I three minus, ये कैसे, इस पर और क्वेश्चन भी पूछे गए हैं। एक बार पूछा गया था I three minus में, I three minus में total number of lone pair कितने हैं, total number of lone pair कितने हैं, एक बार ये पूछा गया था। I three minus ion में क्रम से सही आकृति था आई आई बंद कौन बताएं। पहले तो इसकी स्ट्रक्चर देखते हैं बेटा, आई आई एंड आई, इस पर माइनस चार्ज है। देखिए बेटा इसके पास भी लोन पेयर है, इसके पास भी लोन पेयर है, परंतु इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होने के कारण इसका जेड इफेक्ट क्या होगा, जेड इफेक्ट इसका कम होगा, इसलिए यहाँ पर लोन पेयर कौन देगा, आई माइनस आई को लोन पेयर देगा।
तो देखिए ये किसकी तरह बिहेव करेगा, लेविस बेस की तरह करेगा, जबकि ये किसकी तरह करेगा, लेविस एसिड की तरह बिहेव करेगा। एक क्वेश्चन तो ये पूछा गया आई थ्री माइनस में कौन लेविस एसिड है, कौन लेविस बेस है, तो आई माइनस यहाँ लेविस बेस है और आई टू यहाँ पर क्या है, लेविस एसिड है। पहला क्वेश्चन आंसर तो ये हो गया। दूसरा एक बार पूछा गया आईटी में ही कि total number of lone pair, बेटा ये ध्यान रखना वो total number of lone pair पूछता है या फिर सेंट्रल एटम के पास लोन पेयर पूछता है। फिर जब ये क्वेश्चन आया था तो कई बच्चे सेंट्रल एटम के पास ही करके आ गए थे, आंसर तीन दे के आ गए थे, परंतु जब टोटल की बात करता है तो सभी आयोडीन के पास काउंट करने, इस आयोडीन के पास देखा आयोडीन के आउटर मोस्ट में कितने होते हैं, सात, तो एक इधर दे दिया तो बच गए कितने, तीन लोन पेयर हो गए अपने पास। इसके पास भी सात, इस बॉन्ड में तो इसका लगा नहीं, तो यहाँ हो गए टोटल कितने हो गए, यहाँ भी तीन लोन पेयर हो गए। यहाँ टोटल चार लोन पेयर थे, एक इधर चला गया, बच गए कितने, तीन लोन पेयर बच गए, तो टोटल लोन पेयर हो गए यहाँ, टोटल लोन पेयर कितने, नाइन हो गए, कितने, नाइन हो चुके हैं टोटल लोन पेयर कितने, नाइन हो चुके हैं। नेक्स्ट बात करें अपन, देखिए बेटा इस सेंट्रल एटम में बात करें दो सिग्मा और तीन लोन पेयर, दो सिग्मा तीन लोन पेयर की बात करते हैं, हाइब्रिडेशन हो गया S P three D, hybridisation हो गया S P three D, shape कैसी हो जाएगी, लीनियर शेप हो जाएगी, कैसी, लीनियर शेप हो जाएगी। शेप लीनियर होगी तो बॉन्ड एंगल कितना आएगा बेटा, 180 डिग्री बॉन्ड एंगल आ जाएगा, 180 डिग्री बॉन्ड एंगल आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें बात करें शेप कैसी आएगी, लीनियर एंड बॉन्ड एंगल आएगा 180, तो अपना आंसर आ जाएगा बेटा थर्ड <coughs> सॉरी। तो यहाँ ध्यान रखना कौन सा कौन सा क्वेश्चन बनता है, ये पूछ लेता है लेविस एसिड कौन है, लेविस बेस कौन है। दूसरा total number of lone pair पूछ लेता है, अगर सेंट्रल एटम के पास लोन पेयर पूछता तो लोन पेयर कितने आएंगे, तीन लोन पेयर आएंगे, दो सिग्मा तीन लोन पेयर हो गए, S P three D hybridisation हो गया, शेप हो गई लीनियर, बॉन्ड एंगल हो गया 180 डिग्री, 180 डिग्री बॉन्ड एंगल हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें 18 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। If A B F A B four molecule is a polar molecule, a possible geometry of A B four. बेटा जी पोलर है, ए बी फोर कैसा है, पोलर है। एक चीज ध्यान रखना, if central atom have no lone pair, अगर सेंट्रल एटम के पास कोई लोन पेयर नहीं हो and lateral atom and lateral atom are same, then dipole moment always zero. तो डायपोल मोमेंट ऑलवेज क्या होगा? जीरो होगा। If central atom have no lone pair and lateral atom are same then dipole moment always zero. ये कह रहा है बेटा जी इसमें डायपोल मोमेंट नॉन जीरो है, मतलब म्यू जीरो नहीं है इसका, मतलब ये पोलर मॉलिक्यूल है। तो स्क्वायर पिरामिडल में बात करें, स्क्वायर पिरामिडल में बात करें, स्क्वायर पिरामिडल कब बनेगी बेटा जी? जब पाँच सिग्मा हो, स्क्वायर पे पाँच सिग्मा हो और एक लोन पेयर हो, जब पाँच सिग्मा हो और एक लोन पेयर हो तो स्क्वायर पिरामिडल बनेगी, ठीक है। तो परंतु ये तो क्या होगी? पोलर होगी। नेक्स्ट बात करें स्क्वायर प्लेनर, तो स्क्वायर प्लेनर में चार सिग्मा दो लोन पेयर आ जाएँगे, तो यहाँ तो कैसा आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। कैसा आ जाएगा? जीरो, ठीक है। चार सिग्मा हो, यहाँ भी, यहाँ तो पाँच सिग्मा हो गए, स्क्वायर पिरामिडल में कितने आ जाएँगे? पाँच सिग्मा आ जाएँगे, तो ये तो पॉसिबल है ही नहीं ज्योमेट्री, ठीक है। टेट्राहेड्रल में बात करें, चारों के चारों सिग्मा आ गए, लोन पेयर कितना हो गया? जीरो, तो अपना आंसर आ जाएगा रेक्टेंगुलर प्लेनर। क्या आ जाएगा? रेक्टेंगुलर प्लेनर आ जाएगा, ठीक है। तो ये अपना आंसर आ गया। नेक्स्ट बात करते हैं, the molecular geometry of S F six is octahedral. S F six की ज्योमेट्री कैसी है? ऑक्टाहेड्रल है। What is the geometry of S F four of electron if any. बेटा जी अपन बात करें एस एफ सिक्स की, ऑक्टाहेड्रल हो गई तो ज्योमेट्री पूछी एस एफ फोर की। सबसे पहले इसमें लोन हाइब्रिडेशन काउंट करें, कंडीशन बनाएँ, हाइब्रिडेशन काउंट करेंगे, इसमें चार सिग्मा एक लोन पेयर आ गया, क्या आ गया? चार सिग्मा एक लोन पेयर आ गया, तो हाइब्रिडेशन आ गया एस पी थ्री डी। तो इसकी शेप कैसी हो जाएगी? इसकी शेप अपने पास क्या पूछिए, ज्योमेट्री पूछी है, शेप तो आ जाएगी इसकी बेटा पाई शेप, और ज्योमेट्री की बात करें तो ज्योमेट्री आ जाएगी planar trigonal, trigonal bipyramidal, bipyramidal, planar trigonal bipyramidal, ठीक है। तो ट्राइगोनल बाई पिरामिडल शेप हो जाएगी, तो आंसर आ जाएगा अपना फर्स्ट आंसर आ जाएगा कौन सा? फर्स्ट आंसर अपना आ जाएगा। क्वेश्चन नेक्स्ट है twenty number, the shape structure of xenon F five and xenon O three F two. Xenon F five minus के लिए बात करें, किसके लिए? जीनोन एफ फाइव माइनस के लिए बात करें तो देखिए बेटा पहले इसमें हाइब्रिडेशन काउंट करते हैं।
हाइब्रिडेशन काउंट करेंगे इसके लिए तो अपन ने देखा इसमें कंडीशन कौन सी बनी, पाँच सिग्मा दो लोन पेयर कंडीशन बन गई, कौन सी, पाँच सिग्मा दो लोन पेयर, तो कितना आ गया टोटल सेवन, सेवन का मतलब हो गया S P three D two, S P three D two बन गया, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं xenon O three F two, xenon O three F two, तो टोटल इसमें बात करें छः और दो आठ हो गए, कोई लोन पेयर नहीं है इसमें, तो टोटल के टोटल पाँच सिग्मा हो गए, तो इसकी हाइब्रिडेशन आ गया एस पी थ्री डी। इसकी शेप कैसी हो जाएगी बेटा, प्लेनर पेंटागोनल। इसकी शेप कैसी आ जाएगी, trigonal bipyramidal, trigonal bipyramidal, planar pentagonal, ये आ गई ट्राइगोनल बाईपिरामिडल आ गई। पहला ही आंसर अपने पास आ जाएगा, पहला ही आंसर अपने पास आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं of the species NO, NO plus NO2, NO plus two and NO minus, the one with the minimum bond strength. Minimum bond strength के लिए बात कर रहा है बेटा जी। अपने को पता है बॉन्ड ऑर्डर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, बॉन्ड एनर्जी के, और इनवर्स होता है किसके, बॉन्ड लेंथ के। Bond order directly proportional to bond energy and inverse to bond length होता है, ठीक है बेटा। तो अपन बात करें NO, NO plus and NO plus two and NO minus. NO के लिए बॉन्ड ऑर्डर काउंट करें 2.5, यहाँ काउंट करेंगे 3, यहाँ काउंट करेंगे 2.5, यहाँ काउंट करेंगे कितना आएगा, 2 आएगा। इसमें बॉन्ड ऑर्डर मिनिमम है तो बॉन्ड स्ट्रेंथ भी मिनिमम होगी। यहाँ बॉन्ड एनर्जी ले लो या बॉन्ड स्ट्रेंथ ले लो, एक ही बात है। तो मिनिमम बॉन्ड किस वो किस में आएगी, एनओ माइनस वन में। न्यूनतम बंध सामर्थ्य किसमें बनेगी, एनओ माइनस वन में बनेगी। तो अपना आंसर आ जाएगा, सेकेंड आंसर आ जाएगा अपना। नेक्स्ट बात करते हैं the relative strength of inter ionic intermolecular force in decreasing order is. देखिए बेटा इनमें बात कर रहे हैं, ये वान डर वाल बॉन्ड के लिए बात करें तो देखिए कंप्लीट चार्ज और पार्शियल चार्ज के बीच में अट्रैक्शन फोर्स लगता है। कंप्लीट चार्ज और पार्शियल चार्ज के बीच में तो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, तो सबसे ज़्यादा होगा आयन द्विध्रुव है, फिर द्विध्रुव द्वि सबसे ज़्यादा होगा आयन आयन भी दे रखा है, तो सबसे ज़्यादा होगा ion ion, maximum ion ion, ठीक है। फिर मैक्सिमम आया अपने पास ion and ion dipole attraction force, मतलब आयनिक बॉन्ड हो गया, आयनिक बॉन्ड एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है। सेकंड आया आयन डायपोल, आयन डायपोल हो गया, फिर डायपोल डायपोल हो गया, अपना आंसर आ जाएगा थर्ड आंसर आ जाएगा, कौन सा, थर्ड अपने पास आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करता हूं मैं 33 number, the dipole moment of CCl4, CH3 and CH4। बेटा एक मैंने अभी बात बताया सेंट्रल एटम के पास कोई लोन पेयर नहीं हो, लेटरल एटम सेम हो तो डायपोल मोमेंट कैसा मिलता है, जीरो मिलता है। तो मैं यहाँ बात करूँ, यहाँ म्यू की वैल्यू कितनी मिलेगी मेरे को, म्यू जीरो मिलेगा। यहाँ कितना मिलेगा, म्यू जीरो मिलेगा। जबकि यहाँ बात की जाए, यहाँ म्यू नॉट भी जीरो मिलेगा, मतलब ज़्यादा होगा, तो इन दोनों का इक्वल आएगा, C H four and C C L four दोनों का जीरो है तो इससे तो कम ही होगा, तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट, फर्स्ट आंसर आ जाएगा अपना, ठीक है। इनके लिए थोड़ा सा यहाँ ध्यान रखना बेटा, अगर क्लोरीन लिया जाए, अगर क्लोरीन लिया जाए तो C H three C L का मैक्सिमम, फिर C H two C L two का, फिर C H C L three का और फिर सी सी एल फोर का मिलेगा। अगर अपन बात करें, देखिए अपन यहाँ पर एक छोटी सी बात ध्यान रखना, C H three C L and C H C L three में बात करें तो अपने को C H three C L का ज़्यादा मिलेगा, जबकि यहाँ ये ले C H three F and C H F three, C H F three ले तो सी एच एफ थ्री का डायपोल मोमेंट अपने को ज़्यादा मिलेगा। किसका, सी एच एफ थ्री का डायपोल मोमेंट ज़्यादा मिलेगा किसकी तुलना में, सी एच थ्री एफ की तुलना में। ऐसा क्यों हुआ ये समझना। देखिए C C L H H and H, C H C L and C L and C L, जबकि यहाँ बात करें C H fluorine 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 C F H H H. यहाँ बात करते हैं, देखिए बेटा हाइड्रोजन छोटे हैं तो ये जो बॉन्ड एंगल है, ये bond angle less than 109 degree होगा। बॉन्ड एंगल कम है तो डायपोल मोमेंट एक तरफ ऐड हो जाएगा, ऐड होगा तो मिक्स होकर ये ज़्यादा बनाएंगे, जबकि ये bond angle more than 109 degree है तो यहाँ ये कैंसिल हो जाएंगे, एक दूसरे को कैंसिल करने की टेंडेंसी इंक्रीज होती जाएगी, इसलिए डायपोल मोमेंट किसका ज़्यादा हो जाएगा, इसका डायपोल मोमेंट ज़्यादा हो जाएगा। इनमें बात करें तो यहाँ पर बॉन्ड एंगल ये अपने को इसके कंपेयर में, इसको मैं थीटा वन बोलूं, इसको मैं थीटा टू बोलूं, तो बेटा जी theta one less than theta two होगा, तो यहाँ पर ये एंगल ज़्यादा ऐड कम होने के कारण ये डायपोल मोमेंट क्या होगा, ऐड हो जाएगा, जुड़ जाएगा आपस में, जुड़ के एक तरफ रहेंगे। जबकि ये बॉन्ड एंगल इसके कंपेयर में ज़्यादा है तो इसके कंपेयर में कम जुड़ेगा, तो ये डायपोल मोमेंट अपने को कम मिलेगा, ये डायपोल मोमेंट अपने को ज़्यादा मिलेगा। तो अपना आंसर कौन सा आ रहा है इसमें, आंसर अपना फर्स्ट आ रहा है। नेक्स्ट बात करते हैं अपन, the bond order and the magnetic character of the C N minus. बेटा जब भी ऐसी बात करें जल्दी से करने का तरीका है आपको, जब भी ओड नंबर में इलेक्ट्रॉन हो, odd number electron, odd number electron जब भी आएंगे तो स्पीसीज कैसी होगी, पैरामैग्नेटिक। स्पीसीज कैसी होगी, पैरामैग्नेटिक होगी, ठीक है। जब भी इवन नंबर इलेक्ट्रॉन आएंगे, इवन नंबर इलेक्ट्रॉन, तो स्पीसीज कैसी होगी, डायामैग्नेटिक होगी। कैसी होगी, डायामैग्नेटिक स्पीसीज होगी। ऑड नंबर वाले में किसको काउंट करना है, टेन एंड सिक्सटीन को अपने को इसमें काउंट करना है, जबकि यहाँ टेन एंड सिक्सटीन को अपने को ऐड नहीं करना है, टेन एंड सिक्सटीन को अपने को यहाँ ऐड नहीं करना है। तो odd number electron and even number electron, odd number electron होंगे तो पैरामैग्नेटिक, इवन नंबर इलेक्ट्रॉन होंगे तो डायामैग्नेटिक। ओड नंबर इलेक्ट्रॉन कौन से कौन से, टेन एंड सिक्सटीन क्या होते हैं, ओड नंबर नहीं होते, इवन नंबर होते, पर इसको काउंट कहाँ करना है, ओड नंबर स्पीसीज में काउंट करना है। तो अपन बात करें C N minus, C N minus total electron कितने हुए अपने पास, फोर्टीन, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन हुए तो कैसा होगा, डायामैग्नेटिक होगा। बॉन्ड ऑर्डर काउंट करेंगे फोर्टीन पर कितना आता है बेटा, थ्री आता है, कितना, थ्री। तो बॉन्ड ऑर्डर अपने को कितना मिलेगा, थ्री एंड डायामैग्नेटिक, तो अपना आंसर आ जाएगा, तीसरा आंसर आ जाएगा, थर्ड अपने पास आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करें, कह रहे हैं in which of the following process the bond order has increase and paramagnetic character has changed to diamagnetic character. देखो बेटा अभी अपने ट्रिक बताई थी, यहाँ इलेक्ट्रॉन कितने फिफ्टीन, ठीक है, यहाँ कितने हैं फोर्टीन, तो ये पैरामैग्नेटिक है और ये डायामैग्नेटिक है। बॉन्ड ऑर्डर की बात करें इसका टू पॉइंट फाइव, इसका कितना आ जाएगा थ्री। जबकि यहाँ बात करें ओ टू कैसा है, पैरामैग्नेटिक सिक्सटीन पर, और O two minus two eighteen कैसा आएगा, डायामैग्नेटिक, ठीक है। बॉन्ड ऑर्डर यहाँ काउंट किया दो, यहाँ बॉन्ड ऑर्डर काउंट किया एक। ओ टू में बात करें बॉन्ड पैरामैग्नेटिक हो गया और ओ टू प्लस वन भी पैरामैग्नेटिक, बॉन्ड ऑर्डर दो और बॉन्ड ऑर्डर दो पॉइंट पाँच हो जाएगा, क्या दो पॉइंट पाँच। एन टू में बात करें डायामैग्नेटिक है और ये पैरामैग्नेटिक है। यहाँ बॉन्ड ऑर्डर तीन, यहाँ बॉन्ड ऑर्डर दो पॉइंट पाँच हो जाएगा। क्या तो क्या कहना चाहता है, in which of the following process the bond order has increase and paramagnetic character. Bond order तो इंक्रीज हो रहा है, paramagnetic character change to diamagnetic. देखिए यहाँ बॉन्ड ऑर्डर इंक्रीज हो रहा है, पैरा डाया में चेंज हो रहा है, यहाँ बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज हो रहा है, यहाँ इंक्रीज तो हो रहा है बॉन्ड ऑर्डर परंतु पैरा पैरा में रह रहा है, यहाँ बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज हो रहा है। तो जो इसने बोला है वो कंडीशन किसमें अप्लाई हो रही है अपने पास, फर्स्ट में अप्लाई हो रही है, तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट बात करते हैं, correct, two pi and half sigma are present in, बेटा जी two pi and half sigma, two pi and half sigma की जब भी बातें करता है इसका मतलब बॉन्ड ऑर्डर 2.5 है, 2.5 बॉन्ड ऑर्डर देख लें अपन, ठीक है, उसी से आंसर आ जाएगा आपका मेरे हिसाब से ज़्यादातर। और देखते हैं, पहले में देखा दो, बॉन्ड ऑर्डर कितना है बेटा टू, एन टू में देखा बॉन्ड ऑर्डर कितना आया थ्री, मतलब यहाँ बॉन्ड थ्री है, जबकि टू पाई हाफ सिग्मा का मतलब क्या है, बॉन्ड ऑर्डर 2.5 है, बॉन्ड ऑर्डर 2.5 है। एन टू प्लस वन के लिए बात करें बॉन्ड ऑर्डर कितना है 2.5, यहाँ बात करें बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा 2.5। अब दोनों में ही बॉन्ड ऑर्डर 2.5 आ गया। अब अपने को डायग्राम बनाना पड़ेगा। अच्छा क्वेश्चन है बेटा, इसके लिए डायग्राम बनाना ही पड़ेगा। देखिए एन टू के लिए डायग्राम बनाएं, ये पाई टू पी एक्स बोल दूं equal pi two P Y बोल दूं, और ये सिग्मा टू पी जेड है, ये sigma two P Z star है, ये पाई टू पी एक्स बराबर पाई टू पी वाई है। जबकि ओ टू के लिए डायग्राम अलग बनेगा, ओ टू के लिए ये ऊपर वाला डायग्राम तो सेम ही बनेगा दोनों के लिए, ये pi two P X equal pi two P Y sigma two P Z star है, स्टार है और ये स्टार है। जबकि नीचे जो आएगा sigma two P Z pi two P X pi two P Y. अब देखिए एन टू में total, N two plus one में टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हुए, एन टू प्लस वन में टोटल इलेक्ट्रॉन अपने पास इलेक्ट्रॉन हुए अपने पास थर्टीन, तो मैंने एक फिल किया, दो तीन चार और एक पाँच, क्योंकि आठ तो नीचे रह जाएंगे बेटा, आपको ये डायग्राम पूरा पता होगा, इससे नीचे आठ इलेक्ट्रॉन रह जाएंगे, अपन पूरा यहाँ पर नहीं बना सकते, आठ इलेक्ट्रॉन तो नीचे रह गए। अब देखिए ये पूरा एक पूरे बॉन्ड को, एक बॉन्ड को रिप्रेजेंट करता है, तो एक बॉन्ड तो ये हो गया, दूसरा बॉन्ड ये हो गया और हाफ ये हो गया, टोटल कितना हो गया दो पाई, ये पाई को निरूपित कर रहा है, ये पाई है, इसमें हो गया दो पाई प्लस हाफ सिग्मा, दो पाई प्लस हाफ सिग्मा। जबकि इसके लिए बात की जाए टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हैं फिफ्टीन, तो दो ये गए, दो ये गए, दो ये गए और एक पाई में आ गया ऊपर, किसमें आ गया पाई में, तो पाई वाला इसको ब्रेक कर देगा, इसको ये पाई ब्रेक हो जाएगा, तो एक सिग्मा एंड डेढ़ पाई, एक सिग्मा एंड वन सही वन बाई टू पाई, एक सिग्मा हो गया और डेढ़ पाई हो गया, वन पॉइंट फाइव पाई हो गया, इसलिए डेढ़ बॉन्ड ऑर्डर कितना आ गया टू पॉइंट फाइव आ गया, कितना आ गया टू पॉइंट फाइव। तो ये अपने को पता लगा, तो अपना आंसर कौन सा आ जाएगा, थर्ड आंसर आ जाएगा, कौन सा आ जाएगा थर्ड, जिसने पूछा है दो पाई आधा सिग्मा की बात कर रहे हैं, तो ये आपको बात समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट बात करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन के लिए बात करें, कह रहा था hydride that is not electron deficient is, कौन सा हाइड्राइड है जो इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट नहीं है के लिए बात की जाए तो बेटा एस आई एच फोर के लिए बात करें, किसके लिए एस आई एच फोर के लिए बात करें तो इसमें S I S I H H, यहाँ इलेक्ट्रॉन देखिए, इलेक्ट्रॉन देखिए S I H H H and H. S I के पास टोटल इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, एस आई के पास टोटल इलेक्ट्रॉन चार होते हैं, इसने चारों जगह एक एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, एक दो तीन और ये चार, हाइड्रोजन का एक एक आ गया, तो टोटल इलेक्ट्रॉन हो गए अपने पास आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, एट इलेक्ट्रॉन हो गए, तो ये इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट नहीं है, तो अपना आंसर तो क्या आ गया फर्स्ट ही आ गया, इलेक्ट्रॉन नहीं है। जबकि एल्युमिनियम हाइड्राइड के लिए बात करें, एल्युमिनियम एच एच एच, इसके पास टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हुए, इसके पास टोटल इलेक्ट्रॉन छह इलेक्ट्रॉन हुए हैं। कितने? सिक्स इलेक्ट्रॉन हुए हैं अपने पास। कितने? सिक्स। जबकि गैलियम के लिए बात करें सेम यही आएगा, G A H H and H, दो दो चार एंड दो छः, सिक्स इलेक्ट्रॉन आ गए। क्या आ गए? सिक्स इलेक्ट्रॉन आ गए। बी टू सिक्स के, बी टू एच सिक्स के लिए बात करें, B H H H B H H H, यहाँ बॉन्ड बनेगा कौन सा? Three centre two electron bond. कौन सा? Three centre two electron bond बना, थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड बना। तो यहाँ पर टोटल इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? दो दो चार और दो छः, दो दो चार दो छः इलेक्ट्रॉन होंगे। तो ये भी इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट होगा। इसमें हाइब्रिडेशन कौन सा होगा? एस पी थ्री होगा। यहाँ भी ऑक्टेट इनकम्प्लीट है। ऑक्टेट कैसा है? इनकम्प्लीट है। ये लेविस एसिड होगा, ये लेविस एसिड होगा। क्या होगा? लेविस एसिड होगा। ये नॉन प्लेनर होगा। क्या होगा? नॉन प्लेनर। कैसा होगा? नॉन प्लेनर होगा और नॉन पोलर होगा। क्या होगा? Non polar and non planar होगा। ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, लेविस एसिड होगा। क्या होगा? लेविस एसिड होगा। तो आंसर अपना आ गया फर्स्ट। ये तीनों ही इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट कंपाउंड है, ठीक है, तीनों ही कैसे हैं? इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट कंपाउंड है। नेक्स्ट बात करते हैं 28 number, the chloride that can not get hydrolyse is. कौन सा क्लोराइड है जो जल अपघटित नहीं होता? बेटा अभी अपन ने बात की थी तीन जो हाइड्रा हैलाइड हैं, कौन से कौन से? सी सी एल फोर है, S I C L four है, सॉरी ये ग्रुप के ही बनाए गए हैं, S N C L four है, P B C L four है। इनका तो हाइड्रोलाइसिस पॉसिबल हो जाएगा, परंतु इसका हाइड्रोलाइसिस पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि सेंट्रल एटम के पास न तो कोई लोन पेयर है और न ही वैकेंट ऑर्बिटल है, इसलिए इसका रूम टेम्परेचर पर हाइड्रोलाइसिस पॉसिबल नहीं हो पाता। हाई टेम्परेचर पर इसका हाइड्रोलाइसिस पॉसिबल हो जाता है। तो अपना आंसर कौन सा आ जाएगा? अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट, अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट बात करते हैं, the type of hybridization and the number of lone pair of electron of xenon in xenon O F four. Xenon F O F four के लिए बात की जाए यहाँ बेटा जी टोटल सिग्मा काउंट करें लोन पेयर, चार और एक पांच सिग्मा हो गए और एक लोन पेयर हो गया, पांच सिग्मा एक लोन पेयर आ जाए, क्या पांच सिग्मा एक लोन पेयर आ गया। टोटल हो गए मेरे पास छह हो गए, क्या हो गए छह का मतलब S P three D two हो गया, क्या हो गया एस पी थ्री डी टू आ गया, ठीक है। हाइब्रिडेशन हो गया S P three D two, lone pair कितने हैं मेरे पास एक, तो आंसर आ जाएगा अपना fourth, hybridisation S P three D two and lone pair आ गया एक। नेक्स्ट बात करते हैं, तो ये बेटा जी अपने क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं जो अपने पास आए हुए थे, किसमें, JEE Main में ट्वेंटी एंड ट्वेंटी वन में, उनके लिए बात कर चुके हैं। नेक्स्ट यूनिट में बात करेंगे अपन अदर चैप्टर के बारे में। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you.